जंगली हाथियों के चपेट में आने से एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई। खबरों को विस्तार से बताने से पहले ये बता दें कि कर्रा थाना क्षेत्र अंतर्गत लगातार जंगली जानवरों का आतंक देखने को मिल रहा है और इस आतंक से कर्रा प्रखंड क्षेत्र के लोग पूरी तरह से भयभीत हैं। बताते चले कि इसके पहले भी हाँ, जंगली हाथियों ने वनकर्मी को ही अपने चपेट में ले लिया था। ये बताया जा रहा था कि जंगली हाथी एक गांव में आकर डेरा जमाया हुआ था, जिसे भगाने के लिए वन विभाग की टीम गई थी, लेकिन वन विभाग की टीम के एक सदस्य को ही जंगली हाथियों ने अपने चपेट में ले लिया और उसे कुचल दिया था। इसके बाद अभी दो दिन पहले भी कर्रा प्रखंड क्षेत्र में ही जंगली भालुओं का आतंक भी दिखा, जहां एक दंपति को जंगली भालू ने अपना शिकार बना लिया और उसे बुरी तरह से जख्मी कर दिया। और आज फिर से एक बार जंगली हाथियों का आतंक देखने को मिला, जहां कर्रा प्रखंड क्षेत्र का जरियागढ़ थाना क्षेत्र अंतर्गत नौरिंगा गांव निवासी बोधन सिंह को जंगली हाथियों ने अपने चपेट में ले लिया और उसे बुरी तरह से कुचल दिया, जिससे कि घटनास्थल पर ही उनकी मृत्यु हो गई। परिजनों से मिली जानकारी के अनुसार ये बता दें कि बोधन सिंह का बहू जो प्रसव के लिए कर्रा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया था और बोधन सिंह अपने बहू को देखने के लिए ही स्वास्थ्य उपकेंद्र के लिए निकले हुए थे। ये बताया जा रहा है कि वो साइकिल चलाकर कर्रा जा रहे थे, तभी रास्ता में ही जंगली हाथियों ने उसे अपने चपेट में ले लिया। ये बताया जा रहा है कि बोधन सिंह जब साइकिल लेकर कर्रा की ओर निकले थे, तभी सड़क पर उसे हाथियों ने घेर लिया और उसे बुरी तरह से कुचल दिया, जिससे कि घटनास्थल पर ही उनकी मृत्यु हो गई।